तो दोस्तों आज है 2 जनवरी 2022 और आज मैं लेके आया हूं आपके लिए suryachakra power corporation limited company का कंप्लीट एनालाइज। सो अगर आपके पास इस कंपनी में निवेश है या फिर आप इसमें फ्रेश निवेश करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। इस वीडियो में दोस्तों सबसे पहले हम इस कंपनी के शेयर्स के चार्ट पैटर्न को एनालाइज करेंगे और फिर उसके बाद हम इस कंपनी का फंडामेंटल जानेंगे। फिर दोस्तों हम ये डिस्कस करेंगे कि इस कंपनी में हमें निवेश करना सही रहेगा या फिर नहीं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। हम ही सबसे पहले इस कंपनी के शेयर्स के चार्ट पैटर्न से ही शुरू करते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो आपको फ्राइडे के दिन भी इस शेयर ने फाइव परसेंट का शानदार अपर सर्किट दिया, ठीक है। तो आगे अगर वीकली चार्ट पैटर्न को एनालाइज करें तो इस हफ्ते में लगातार अपर सर्किट की ओर ही चल रहा है ये शेयर, आप यहाँ पे देख सकते हैं, और छब्बीस परसेंट का शानदार रिटर्न दे चुका है एक हफ्ते में, ठीक है। पूरे महीने का अगर चार्ट पैटर्न देखें तो यहाँ पे आपको सोलह परसेंट से ज़्यादा रिटर्न नज़र आएगा, बट यहाँ पे जो चार्ट पैटर्न बनाया है आपको यहाँ पे नज़र रखना पड़ेगा। एक अच्छा ब्रेकआउट दिया है इस शेयर ने इस वक्त, ठीक है। तो इस महीने में जो ब्रेकआउट दिया है one seventy eight, one point seventy eight rupees था, मतलब एक रुपये अठहत्तर पैसा था, हाईएस्ट बना चुका है सात दिसंबर तक। उसके बाद थोड़ा सा लोअर सर्किट गया था ये शेयर, एवरीडे लोअर सर्किट शुरू किया था, फिर से यहाँ से बीस दिसंबर से एक रुपये पच्चीस पैसे से शेयर फिर से अपर सर्किट जाना शुरू किया है। फाइनली अभी इस हाई को क्रॉस करके यहाँ पे one eighty nine rupees, one point eighty nine rupees बना चुका है, मतलब एक रुपये उनासी उनानब्बे पैसा, ठीक है। तो छः महीने का अगर चार्ट पैटर्न देखें, छः महीने में दोस्तों यहाँ पे आपको पचास परसेंट का रिटर्न दिया है। आपको रिटर्न से ज़्यादा इसकी अपर सर्किट वाली स्पीड का जो आपको चार्ट पैटर्न है वो देखना है। यहाँ पे एक शानदार ब्रेकआउट दे चुका है ये शेयर, आने वाले दिनों में बहुत बड़ा धमाका करने वाला है, ये बात आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अगर आप चार्ट पैटर्न को एनालाइज करते हैं, आप जानते हैं, तो यहाँ पे एक आपके लिए एक बहुत ही शानदार मौका बन चुका है इस शेयर पर, ठीक है। अभी मैक्स वन ईयर का देख लेते हैं, वन ईयर का यहाँ पे शो नहीं हो रहा, मैक्स फाइव ईयर का देख लेते हैं। पाँच साल में इस शेयर ने आपको तीस परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया है और ठीक है यहाँ पे, लेकिन आप देख सकते हैं इसका दो हज़ार सत्रह में इसका शेयर प्राइस था दो रुपये इकहत्तर पैसा, शेयर फिर से लोअर सर्किट पे आया, दो रुपये इकहत्तर पैसे का शेयर दो हज़ार सत्रह के बाद यहाँ पे दो हज़ार उन्नीस तक सीधा उन्नीस बीस पैसे का शेयर हो चुका कचरे के भाव में। उसके बाद दोस्तों दो हज़ार उन्नीस के बाद ये शेयर फिर से इस शेयर पे ट्रेड होना शुरू हुआ है और शेयर की चार्ट पैटर्न पे हलचल शुरू हो चुका है। फाइनली दोस्तों ये अपर सर्किट की ओर चल रहा है, तो उम्मीद है अगर यहाँ पे एक ब्रेकआउट दिया तो ये इस हाई को क्रॉस करके आगे निकलने वाला है, ऐसा उम्मीद है, ठीक है। मैक्स टू मैक्स देखें अगर तो आपको यहाँ पे दिखेगा इसका शेयर प्राइस, जब ये लिस्टिंग हुआ था दो हज़ार सात में ये इक्कीस रुपया इसका शेयर प्राइस था, ठीक है। इक्कीस का शेयर फिर से इतना तेज़ी दिखाया।
कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये शेयर आपको तिरपन रुपये तक जा चुका था, ठीक है, पचास रुपये क्रॉस करके। फिर लॉन्ग टर्म के लिए आपको इस कंपनी में निवेश करने के लिए बिल्कुल सोचना है, इस कंपनी की फंडामेंटल को समझना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो निवेश किया था रिटेल इन्वेस्टर, आपके जैसे आपके जैसे मेरे जैसे बहुत सारे इन्वेस्टर होते हैं जो तेज़ी देख के निवेश कर देते हैं और उनको बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ता है। यहाँ पे जो निवेश किया दोस्तों, उसी तरह से इनको भी बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ा। अगर वो मैक्स आपको बता रहा हूँ, अगर बीस रुपये का भी शेयर्स बाय किया था उस ज़माने में 2010 में, तो वो इन्वेस्टर आज के टाइम पे बर्बाद हो चुका है, ठीक है। ये भी चीज़ें आपको ध्यान रखना है लॉन्ग टर्म के लिए। अगर आपको किसी वीडियो में बता रहा है कि ये इस प्राइस को क्रॉस करके इस प्राइस को क्रॉस करने वाला है, इतना तेज़ी आने वाला है कि आपका एक रुपये का शेयर पचास रुपये का हो जाएगा, तो आपको पहले यहाँ पे देखना है, इनके बारे में सोचना है कि जो यहाँ पे निवेश किया था वो किस तरह से बर्बाद हो चुका है। तो दोस्तों चार्ट पैटर्न के मुताबिक यहाँ पे शानदार मौका बन चुका है, ठीक है, अच्छी बात है। लेकिन आपको क्या करना है, अगर आप निवेश करते हैं इस कंपनी में तो आपको चार्ट पैटर्न के मुताबिक आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस का इस्तेमाल ज़रूर करना है और एवरीडे स्टॉप लॉस को मूव करना है, ठीक है। जैसे जैसे पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगातार देता जा रहा है तो आपको पाँच परसेंट का भी स्टॉप लॉस को मूव करते रहना है। दोस्तों शेयर शेयर मार्केट का कोई भरोसा नहीं है, चार्ट पैटर्न कभी भी नीचे की ओर गिर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप हाई वॉलेटाइल में बाय करेंगे, फिर से शेयर एक एक रुपये एटी नाइन का पैसा अगर डेढ़ रुपये एक एक रुपये पच्चीस पैसा अगर नुकसान हुआ तो आपकी पोर्टफोलियो में वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पड़ेगा। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखना है निवेश करने से पहले। ये थी हमारी चार्ट पैटर्न की एनालाइज। अभी हम दोस्तों इस कंपनी का फंडामेंटल समझेंगे। तो मैं लेके चलता हूं आपको स्क्रीनर डॉट इन पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस कंपनी का टोटल मार्केट कैप है अट्ठाईस करोड़ का है, ठीक है, अट्ठाईस eighty twenty eight point three crore. इसका current share price one eighty nine, एक रुपया मतलब ऑलमोस्ट नब्बे पैसे के आसपास। ये अभी ऑल टाइम हाई के पास चल रहा है, ठीक है। इसका वैल्यूएशन महंगा हो चुका है शेयर्स का, आपको ध्यान रखना पड़ेगा इस बात को, इससे पता चलता है। ये लोएस्ट बना चुका है इस साल पॉइंट थर्टी सेवन, मतलब सैंतीस पैसे का शेयर हो चुका है। यहाँ पे प्राइस अर्निंग रेशियो दिया नहीं, जिससे हमें वैल्यूएशन पता चलता। यहाँ पे दिया नहीं तो इसका मतलब ये नहीं कि प्राइस अर्निंग रेशियो से कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, बहुत फ़र्क पड़ता है। इस वक्त इसका शेयर प्राइस बहुत महंगा हो चुका है वैल्यूएशन के मुताबिक, इसलिए मैं आपको बोलता हूँ स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करने का। दोस्तों शेयर प्राइस कभी भी नीचे आ सकता है, कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। इसका बुक वैल्यू 6.73 मतलब ऑलमोस्ट सात रुपये के आसपास। ये कंपनी आपको डिविडेंड नहीं देता है, ठीक है, ध्यान रखिए आप इस बात को। इसका फेस वैल्यू इस वक्त दस रुपये का चल रहा है।
थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके बाकी का इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको दिखा देता हूँ। Stock is trading at at zero point twenty eight times इस बुक वैल्यू। तो बुक वैल्यू शानदार चल रहा है इस वक्त, इसका जो नंबर से बहुत कम हो गया है, तो ये अच्छी बात है। अभी इस कंपनी का नेगेटिव पॉइंट्स देख लेते हैं। Company has low return, low interest coverage ratio, ठीक है। Company has low return on equity of minus one point forty eight percent for past for last three year. बीते तीन साल में इस कंपनी ने इक्विटी पे माइनस दिया है वन पॉइंट फोर्टी एट परसेंट, ठीक है, डेढ़ परसेंट के आसपास माइनस दिया है, यह आपको ध्यान रखना पड़ेगा। इससे ज़्यादा दोस्तों इस कंपनी में कुछ दिख नहीं रहा है। अभी हम इस कंपनी का टोटल प्रोमोटर्स का होल्डिंग कितना है वो जानेंगे। तो कंपनी का टोटल प्रोमोटर्स का होल्डिंग यहाँ पे बाईस परसेंट शो हो रहा है, लेकिन आपको यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे 2018 का ये है, ठीक है, 2018 के बाद अपडेट ही नहीं किया है इस कंपनी के शेयर्स ने, ठीक है, तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा। उस टाइम पे 2018 के टाइम पे 77 परसेंट इस कंपनी में पब्लिक का होल्डिंग था, बाईस तेईस परसेंट के आसपास इस कंपनी का जो प्रोमोटर्स का होल्डिंग था, ये 2018 की बात है। उसके बाद यहाँ पे कोई अपडेट नहीं है। तो आपको इस कंपनी में निवेश करने से पहले ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है, उसके बाद ही निवेश करना है। और दोस्तों चार्ट पैटर्न के मुताबिक इस शेयर ने एक शानदार ब्रेकआउट दिया है, इस बात को आपको मानना पड़ेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक अच्छा ब्रेकआउट दिया है, ये इस हाई को क्रॉस कर चुका है। यहाँ पे देख आप देखिए जुलाई में, जुलाई को इस शेयर ने हाई बनाया था वन रुपये पैंसठ पैसे का, फिर से नीचे आया जुलाई के बाद वन रुपये पैंसठ पैसे से ये सीधा अस्सी नब्बे पैसा हो गया। फिर से थोड़ा सा कंसोलिडेट पे बिजनेस किया, उसके बाद थोड़ा सा अपर सर्किट गया ये शेयर, इससे लो बनाया था one point one point sixty five के बाद हाई बनाया वन पॉइंट फोर्टी सेवन, फिर से थोड़ा सा ऊपर जाने किया वन पॉइंट फोर्टी सेवन को क्रॉस करके वन पॉइंट फिफ्टी फोर पे आ चुका है। इस हाई से थोड़ा सा फिर से ये हाई बनाया, ठीक है, वन पॉइंट सेवेंटी एट बनाया। उसके बाद यहाँ पे लो जाने के बाद अभी वो वन पॉइंट एटी नाइन बनाया। तो इस वक्त बहुत वैल्यूएशन महंगा हो चुका है इस शेयर का, कभी भी नीचे आ सकता है अगर आने को रहा तो, नहीं तो यहाँ पे एक अच्छा ब्रेकआउट, अगर शानदार ब्रेकआउट ये साबित हो गया तो आपको यहाँ पे मालामाल कर सकता है। तो दोस्तों इस कंपनी में निवेश करने से पहले आप अपनी तरफ से कंपनी का फंडामेंटल ज़रूर समझिए। वीडियो को यहीं वाइंड अप करते, वीडियो वैसे ही बहुत लंबा हो गया। हमारी जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में एक और ऐसे ही जानकारी के साथ। हमारी वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।